Hello friends, I am Nilesh और मैं आप सबका स्टडी शार्प 360 में स्वागत करता हूँ। आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और नोटिफिकेशन के बेल आइकॉन के ऊपर भी क्लिक कर दीजिए, आपको लगातार अपडेट्स मिलते रहेंगे। मैं आज आपके लिए लेकर आया हूँ कि जो non perfect cube होते हैं उनका रूट कैसे निकाले, cube root. मतलब मान लीजिए आपको कोई भी नंबर दिया गया हो, वो अगर non perfect cube हो तो जो अप्रॉक्सीमेशन के प्रॉब्लम होते हैं उसमें ये आमतौर पर पूछा जाता है। एग्ज़ाम में कभी-कभी पाँच मार्क्स के लिए आ जाते हैं वो। तो जैसे कि मान लो आपको कोई भी एक नॉन परफेक्ट नंबर दिया हो और उसका क्यूब आपको फाइंड करना है, तो फिर आप क्या कीजिए, ये जो नंबर है वो कौन से दो बड़े नंबर्स के बीच में है वो देखिए। जैसे कि 10 और 20 के बीच में कोई नंबर है इन दोनों के क्यूब के बीच में, तो आप क्या कीजिए, सबसे पहले ये जो नंबर है इसका ये लिख लीजिए और फिर उसके बाद में ये जो कोई नंबर होगा वो इसके क्यूब में से घटाकर वो ऊपर लिख लीजिए और इन दोनों के क्यूब का जो डिफरेंस होगा वो यहाँ पर लिख लीजिए और उसको 10 से मल्टीप्लाई कर दीजिए। फिर जो आंसर आएगा वो बिल्कुल डेसिमल में एक दो छोड़ के बाकी उसके नज़दीक का ही आएगा। मतलब मान लीजिए कि आंसर आता है one eight point four nine five, मतलब बिल्कुल, तो ऐसा समझ लीजिए कि वो नाइनटीन का क्यूब है। जो कोई भी क्यूब आएगा उससे अगला नंबर आप लेंगे तो बेहतर रहेगा। किस तरह से करना है वो अभी ये एग्जाम्पल्स देख कर मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि मान लिया जाए कि ये नंबर है, इसका आपको cube root निकालना है, तो आप क्या करें, आपको ये तो जब पता ही होगा कि 20 का क्यूब क्या है, 2 का क्यूब होता है 8 और 3 जीरो लगा दीजिए, ये उससे ज़्यादा है। और 3 का क्यूब होता है 27, तो 30 का क्या होगा 27,000, ये उससे कम है, तो ये 20 और 30 के क्यूब के बीच में है। ओके, तो बिल्कुल उसी तरह जैसे मैंने आपको बताया, ये 20 लिख लीजिए प्लस ये इन दोनों का डिफरेंस क्या आएगा, तो ये 3 जीरो है, तो ये तो ऊपर का तो 3 नंबर ऐसे कैसे आ जाएंगे 568, और 17 में से 8 घटा देंगे तो 9 मिलेगा।
फिर आपको क्या करना है, इन दोनों का डिफरेंस लेना है। तो ये तीन जीरो तो वैसे ही आ जाएंगे और सत्ताईस में से अगर आठ माइनस करोगे तो उन्नीस आ जाएगा। और फिर इस नंबर को आप दस से मल्टीप्लाई करेंगे, ओके। और फिर आपको क्या मिलेगा, ये जीरो कट जाएगा। फिर आप ये देखेंगे कि बीस में कौन सा, मतलब ये जो आएगा वो आपको इस बीस में ऐड करना है, तब आपको इसका जो cube root है वो मिलेगा। तो नाइनटीन के बाद दो जीरो है और ये यहाँ पे नाइन्टी फाइव के बाद दो नंबर, तो nineteen into five ninety five होता है, ये तो आपको पता ही है। तो ये फाइव आएगा। और मैंने आपसे कहा था कि अगला नंबर लीजिए, वो क्योंकि इसके बाद बचे हुए भी है थोड़े से नंबर, ये सिक्सटी एट बचा हुआ है तो ये फाइव पॉइंट कुछ आएगा, तो ये आप सिक्स कंसिडर कीजिए। तो इसका जो approximate cube root है वो आ जाएगा ट्वेंटी सिक्स, ओके। तो इसी तरीके से ये अगला प्रश्न देखिए, ये जो है वो सेवन नाइन को देख, ये तीन छोड़ के आप देख लीजिए कि ये कौन से जो स्क्वायर है क्यूब है उसके बीच में आता है। तो आप जानते ही होंगे चार का क्यूब जो होता है सिक्सटी फोर होता है, चालीस का सिक्सटी फोर थाउजेंड हो जाएगा। और उसी तरह पचास का क्या होगा, one two five triple zero. तो इसके बीच में से ही इसका cube root जो है वो आने वाला है, पर कौन सा नंबर है वो कैसे निकालेंगे, तो सबसे पहले इसमें से ये चालीस का जो क्यूब है वो माइनस कर दीजिए। तो ये तीन जीरो तो कोई मायने नहीं रखेंगे, वन फाइव वन टू ये तो डायरेक्ट आ जाएगा। फिर सेवेंटी नाइन में से चौंसठ को अगर आप घटा देंगे तो फिर आपको मिलेंगे फिफ्टीन, ओके। और फिर आपको इन दोनों का डिफरेंस ले, लेना है, ये तीन जीरो आ जाएंगे और one two five minus sixty four मतलब आ जाएगा सिक्सटी वन, और इसको दस से मल्टीप्लाई कीजिए, ये जीरो का जीरो चला जाएगा। और फिर आप मल्टीप्लाई के इसको डिवाइड कैसे करेंगे, तो मुश्किल होता होगा, तो ये दो दो जीरो नंबर काट दीजिए, ये दो जीरो कटे, ये दो जीरो। फिर यहाँ से अगर सिक्सटी वन इंटू टू करोगे तो वन टू टू आएगा, थ्री करोगे तो फिर ये एक सौ अस्सी से ज़्यादा आएगा, यहाँ पर तो वन फिफ्टी फाइव हुए, तो फिर आप लेंगे टू और ये नंबर्स थोड़े बचते हैं तो इसलिए दो से अगला नंबर तीन लेना पड़ेगा आपको, तो चालीस और प्लस तीन, तो इसका जो cube root है वो आ जाएगा फोर्टी थ्री। मतलब इसका जो सही cube root है वो तो डेसिमल में आएगा, पर अप्रोक्सीमेशन में आपको इसी तरीके से लेना है, यह बात आप याद रखिए। जब कभी अभी आपको जो बैंक एग्जाम से या फिर रेलवेज है या एसएससी है, उसमें अगर अप्रोक्सीमेशन में इसी तरह के cube root पूछे जाए तो आप इसी तरीके से आप फाइंड कीजिए। इससे अलावा और कोई इतनी आसान ट्रिक तो आपको मिलेगी नहीं जल्दी। उसके अलावा और भी कई प्रॉब्लम्स देखते हैं हम। अगर नहीं समझा होगा तो मैं आपको वापस बता देता हूँ। ये देखिए, इस नंबर का अगर cube root अगर आपको निकालना है तो सबसे पहले तो ये देख लीजिए कि ये non perfect cube है। ओके, तो जो ये तीन नंबर होते हैं वो छोड़कर ये देख लीजिए कि इसमें से कौन सा क्यूब जाएगा, तो छः का जाएगा दो सौ सोलह। और ये बाद में तीन नंबर भी है तो हम सिक्सटी का क्यूब लेंगे दो सौ सोलह, और उसके बाद तीन जीरो लगाने से सिक्सटी का क्यूब मिलेगा। तो और ये सिक्सटी से ज़्यादा आएगा, पर सेवन के क्यूब से ये नंबर कम है, इसलिए ये सेवेंटी से कम आएगा। सिक्सटी और सेवेंटी के बीच में हमें इसका जो क्यूब, cube root है वो मिलेगा। तो सेवन का क्यूब होता है थ्री फोर्टी थ्री और ये सेवेंटी का क्या आएगा, तीन जीरो और लगा दीजिए। ओके, तो फिर आपको क्या करना है, सबसे पहले ये जो नंबर दिया हुआ है उसमें से ये सिक्सटी का जो cube root है वो घटा दीजिए आप, तो आपको क्या मिलेगा, ये तीन जीरो है तो वन थ्री सेवन आ जाएंगे। फिर टू सिक्सटी टू से अगर आप वन सिक्स को निकालोगे तो आपको पास मिल जाएगा फोर्टी सिक्स।
और इसके डिवाइड में क्या करना है आपको, इन दोनों का डिफरेंस लिखना है। तो ये जीरो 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 तो आ जाएगा, और थ्री फोर्टी थ्री में से दो सौ सोलह माइनस कर दीजिए तो आपके पास बचेंगे एक सौ सत्ताईस। फिर आपको इस नंबर को दस से मल्टीप्लाई करना है, मतलब दस से मल्टीप्लाई करना है मतलब एक जीरो और बढ़ा दीजिए इसके ऊपर, पर ये एक जीरो यहाँ से कट जाएगा। ये दस से इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा आपको, फिर ये जीरो कट जाएगा। ओके, फिर आप ये सब कैसे फाइंड आउट करोगे, मतलब डिवीजन, तो ये दो कट कर दो, ये भी दो कट कर दो, फिर इसको एक सौ सत्ताईस है तो एक सौ तीस मान लो, फिर ये क्या कटेगा, तीन से जाएगा तीन सौ नब्बे, अगर चार से करोगे तो पाँच सौ से ज़्यादा आ जाएगा, पर ये तीन से जाने के बाद भी ये इससे कम ही आएगा तीन सौ नब्बे, ये बचे हुए भी है तो इससे अगला नंबर लेंगे हम चार। ओके, और ये चार जो है वो हम सिक्सटी में ऐड कर लेंगे, तो इसका जो सही cube root है वो आपको मिलेगा सिक्सटी फोर। ओके, तो इसी तरीके से ये एक और एग्जाम्पल, ये तीन नंबर छोड़कर ये बाकी के तीन ले लीजिए। तो आठ का क्यूब होता है पाँच सौ बारह, तो ये तीन जीरो और बढ़ा दीजिए अस्सी के क्यूब के लिए, तो ये जो है वो अस्सी से ज़्यादा आएगा, ये तो हमें देख के ही पता चल रहा है। और नब्बे का क्यों जो क्यूब होता है उससे ये कम ही आएगा, क्योंकि नाइन का क्यूब क्या होता है सेवन टू नाइन, नब्बे का निकालने के लिए तीन जीरो और ऐड कर लीजिए। फिर इसमें से इस नंबर में से ये एटी का क्यूब घटा दीजिए, तो आपके पास ये आखिर में आएगा फोर सेवेंटी नाइन वैसा का वैसा, और छः सौ इक्यासी में से पाँच सौ बारह आप घटा दीजिए तो ये आ जाएगा छः सौ इक्यासी में से पाँच सौ बारह, तो ये आ जाएगा नाइन सिक्स और वन, तो वन सिक्सटी नाइन ये आपको मिल गया one six nine four seven nine. और फिर नीचे का क्या करना है आपको, ये दोनों जो है उसका डिफरेंस लेना है। ये तीन जीरो तो मिल गए, पाँच सौ बारह से आगे सात सौ उनतीस में से घटा दीजिए तो आपको मिलेगा दो सौ सत्रह।
और इसको दस से मल्टीप्लाई कीजिए, ये एक जीरो जाएगा या दस कट जाएगा। फिर आप क्या करेंगे, ये दो जीरो कट कर लीजिए, फोर सेवेंटी नाइन है तो ये कट कर लीजिए, यहाँ पर पाँच लिख लीजिए। ओके, फिर ये दो सौ से अगर आठ बार अगर मल्टीप्लाई करोगे आप तो सोलह सौ मिलेगा, और सेवनटीन इंटू एट अगर करोगे तो फिर इससे थोड़ा सा ज़्यादा मिलेगा। और अगर दो सौ सत्रह को सात से करोगे तो फिर चौदह पंद्रह सौ के नज़दीक आएगा, तो यहाँ पर आठ आ जाएगा। ओके, मतलब आठ के ही नज़दीक आएगा ये, तो इसका आंसर होगा एटी एट। ओके, तो ये वीडियो आपको कैसा लगा ये आप ज़रूर इस कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए, जो आपको वीडियो के नीचे मिलेगा। और अगर आपको पसंद आया होगा तो इसे लाइक कर दीजिए और आपके फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर कीजिए। और हमारे चैनल स्टडी शार्प 360 को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे सब्सक्राइब कर दीजिए। ओके, इसके बाद मैं आपको और भी कुछ ट्रिक्स लेकर आऊँगा, तो बने रहिए इस चैनल के साथ। अब अगले वीडियो में हम फिर से मुलाकात करेंगे, तब तक के लिए बाय।